हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे लौकी की बहुत ही बेहतरीन सी सब्जी जो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और अगर जो कोई भी लौकी नहीं खाता वो भी भर भर कर लौकी खाएगा। तो आज हम बनाएंगे लौकी और पालक की सब्जी। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो यहाँ पर मैंने लिया है पालक और पालक को सबसे पहले मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है और इसके डंडल को मैंने यहाँ से निकाल दिया है। अब हम इस पालक को काट लेते हैं। तो पालक को काटने के लिए यहाँ पर मैंने पालक को इस तरह से हाथ में लेकर सबसे पहले हम इसको इकट्ठा कर लेंगे और उसके बाद में हमें इसको बीच में से इस तरह से करके काट लेना है और फिर इसको हमें बारीक बारीक काटना है। तो इस तरह से हमें इस पालक को बारीक बारीक काट लेना है और इस तरह से हम पालक को बहुत ही आसानी से बारीक काट लेंगे और इसी तरह से हमें सारे पालक को काट लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने सारे पालक को काट कर तैयार कर लिया है और हमें इस तरह से इस पालक को काट कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा पालक तो तैयार है और यहाँ पर मैंने ली है लौकी। तो लौकी को सबसे पहले हम इस तरह से छीलन वाले चाकू से छील लेंगे। इससे हमारा क्या होगा कि लौकी वेस्ट नहीं जाएगा ज़्यादा और इससे छिलका ही निकलता है। और वैसे अगर आप चाकू से छीलते हो तो उसमें लौकी भी साथ में कट जाता है। तो हमें इस तरह से इस चाकू से ही इसको छीलना चाहिए। तो लौकी को हम अच्छी तरह से छील लेते हैं। इस तरह से हमें नोक से भी छील लेना है, फिर थोड़ा सा घुमाकर इसे डंडल की तरफ से भी हमको छील लेना है। और अब हमें इस तरह से इसके डंडल को काट देना है। दोनों साइडों से मैंने थोड़ा सा काट लिया है और अब बीच में से हम इस लौकी को काट लेते हैं। देखिए, इस तरह से हमें दो टुकड़े इसके कर लेने हैं। फिर हमें इसको बीच में से इस तरह से कट करके छोटा-छोटा पीस इसके कर लेने हैं और फिर इस तरह से हमको बारीक-बारीक इसको काट लेना है।
और इसी तरह से हम दूसरे लौकी के पीस को भी पहले बीच में से लंबे आकार में से इस तरह से काटेंगे, फिर बीच में से कट लगाएँगे और फिर इस तरह से हमें इसको छोटा-छोटा करके काटना है। और इसी तरह से हमें सारे लौकी को काट कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ देखिए मैंने सारे लौकी को इस तरह से छोटे-छोटे पीस में काट कर तैयार कर लिया है और अब हमें इस लौकी को धो लेना है। तो यहाँ पर मैंने पालक को और लौकी को धोकर एक छलनी में रख लिया है और इस तरह से इसका पानी भी निकल जाएगा क्योंकि लौकी बहुत सारा पानी छोड़ता है।
और यहाँ पर मैंने ली है एक मीडियम साइज़ की प्याज कटी हुई और यहाँ पर मैंने चार पांच हरी मिर्च को भी छोटे टुकड़ों में काटा है। और सात आठ लहसुन की कलियों को भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में एक बड़ा चमचा oil डाला है। oil को हम अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ जीरा और जीरे को हमें अच्छी तरह से चटकने देना है।
जब हमारा जीरा यहाँ पर अच्छी तरह से चटक जाएगा तो मैं डाल रही हूँ यहाँ पर कटी हुई प्याज। इसको डालने के बाद में साथ ही में हम कटी हुई हरी मिर्चों को भी डाल देंगे। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कटा हुआ लहसुन और इन सारे चीज़ों को मैंने पहले से ही काट कर तैयार कर लिया था और अब हम इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे और इनको भून लेंगे। तो हमें इन सारी चीज़ों को हल्का ब्राउन होने तक भूनना है, जब तक कि हमारी प्याज यहाँ पर अच्छी तरह से नहीं भुन जाए तब तक हमें इनको भुनना है। तो यहाँ पर देखिए हमारी प्याज अच्छी तरह से भुन गई है और अब हम इसमें डाल रहे हैं मसाले। मसालों में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर डेढ़ चम्मच haldi और साथ ही में एक चम्मच मिर्च। मिर्च डालने के बाद हम यहाँ पर एक चम्मच ही इसमें garam masala डालेंगे और garam masala डालने के बाद एक चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है।
धनिया पाउडर डालने के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और उसके बाद मैं यहाँ पर हल्का सा ही पानी डालूँगी जिससे कि हमारे मसाले अच्छी तरह से भुन जाएँ। पानी डालने से क्या होता है कि हमारे मसाले अच्छी तरह से भुन जाते हैं। तो यहाँ पर मैं अच्छी तरह से इस मसाले को भुनने दूँगी जब तक कि यहाँ पर हमारा तेल ऊपर ना आ जाए और मसाले अच्छी तरह से ना भुन जाए। तो मसाला हमारा भुन के तैयार है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ कटा हुआ पालक।
तो यहाँ पर मैंने सारे पालक को डाल दिया है और अब यहाँ पर हम पालक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने पालक को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कटी हुई लौकी। तो लौकी को डालने के बाद हमें इसको भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेना है।
तो ये देखिए यहाँ पर मैंने लौकी को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और इसी तरह से हमें इसको मिक्स करना है। अब मैं यहाँ पर इसको ढककर रख रही हूँ। उसके बाद पाँच मिनट बाद मैं इसको देखूँगी तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था, फिर भी इसमें कितना सारा पानी लौकी में से छूट गया है। तो अब हम इसको फिर से फिर से पलट देते हैं। तो हमें इसी तरह से इस सब्ज़ी को उलटते पलटते हुए रहना है। थोड़ी थोड़ी देर बाद उलट पलट कर देना है, फिर इसको ढककर हम रख देते हैं। तो इसी तरह से हमें इस सब्ज़ी को पकाना है और थोड़ी देर बाद ही फिर से हम इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, अब और ज़्यादा पानी इस लौकी में से छूट गया है। तो यहाँ तो यहाँ पर हमारी लौकी तो पककर तैयार है, पर अभी इसमें पानी बाकी है। तो हमें लगभग दो मिनट के लिए और इसको ढककर रख देना है, जिससे कि पानी अच्छी तरह से इसमें से पक जाए।
तो दो मिनट बाद मैंने इस सब्ज़ी को चेक किया है तो ये देखिए तो यहाँ पर हमारा बिल्कुल भी पानी इस लौकी में नहीं बचा है और अब ये हमारी लौकी पककर तैयार है। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगती है। जो भी लौकी नहीं खाता उसके साथ में आप पालक डाल दीजिए, बहुत ही अच्छी सी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी और सब इसको बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो यहाँ पर मैं कर लेती हूँ इसको सर्व। तो सच मानिए फ्रेंड, इस तरह से अगर आप लौकी और पालक की सब्ज़ी बनाते हो तो खाने में तो टेस्टी लगती ही है और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और जो लौकी नहीं खाता वो भी लौकी खाना पसंद करेगा। तो ये लीजिए, यहाँ पर मैंने सब्ज़ी को कर लिया है सर्व। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी सी लौकी और पालक की सब्ज़ी बनकर तैयार है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट के साथ फ्रेंड दोस्तों को शेयर करना मत भूलना। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.